Hi students, how are you, कैसे हो आप? स्वागत अपने इस चैनल Accounting guruji में। दोस्तों आप सबको पता होगा सेमेस्टर एग्जाम चल रहे हैं मोस्ट ऑफ यूनिवर्सिटीज़ के। आप अगर एक बीकॉम के स्टूडेंट हैं और आपके सेमेस्टर एग्जाम हैं, चलिए अगर आपके सेमेस्टर भी नहीं है, फाइनल तो होंगे ही, तो एग्ज़ाम में बहुत बार ऐसा होता है कि हम पढ़ नहीं पाते, हम जॉब कर रहे हैं या कोई और कोर्स कर रहे हैं, बीकॉम को हमने लाइटली ले लिया, ऐसे में हम कम टाइम में कैसे तैयारी करें। आपके पास अगर पंद्रह दिन बचे हैं, एक महीना बचा है, उसमें पास होने का फॉर्मूला आज मैं आपको देने वाला हूँ। सबसे पहले अपने बारे में बताना चाहूँ तो मेरा नाम है गौरव भारद्वाज। मैं पिछले तेरह चौदह साल से as a commerce lecturer work कर रहा हूँ। सीनियर सेकेंडरी स्कूल में जॉब भी कर चुका हूँ और पाँच सौ से ज़्यादा बच्चे अपनी कोचिंग में पढ़ा चुका हूँ और खुद एक कॉमर्स का एक सिंसियर स्टूडेंट रहा। जब मुझे अच्छा लगा कि कॉमर्स के साथ एक मतलब एक होता है ना कि रिलेशन काफ़ी अच्छा है, मज़ा आता है पढ़ने में और पढ़ाने में। तो वही चीज़ मैं कहूँगा कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें कॉमर्स अच्छा नहीं लगता, लेकिन फिर भी वो बीकॉम कर रहे हैं। अब एग्ज़ाम सर पर आ गए ना, उन्होंने कोचिंग ली है, न्यूमेरिकल भी है, थ्योरी भी है, how to prepare for exams. तो एक महीने, पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन में कैसे तैयारी कर सकते हैं, ये बस मेरी वीडियो देख लो और देखो फिर आपका कैसे आप पास होते हो गारंटेड। चलो स्टार्ट करते हैं आज की अपनी इस वीडियो को। दोस्तों दोस्तों वीडियो के बीच में आप सबके लिए एक सरप्राइज लेके आया हूँ। अगर आप भी C A, C S, C M A की या इंटरमीडिएट की प्रिपरेशंस कर रहे हैं या फिर आप B com, B B, M com के स्टूडेंट हैं, तो आप सबके लिए एक चैनल बताता हूँ जो CA Raj K Agrawal sir का है। मैं रिकमेंड करता हूँ इस चैनल Study At Home पर विजिट करने के लिए। यहाँ पर आपकी अगर बात करें, अगर आप C A, C S, C M A के इंटरमीडिएट के स्टूडेंट हैं, इस बार नवंबर दिसंबर वाला टाइम देने वाले हैं 2023 वाला, तो आप सबके लिए Income Tax, GST, हम बात करें यहाँ पे customs, accounting, cost accounting, maths, logical reasoning, इन सब की आपको पूरी playlist यहाँ पर मिल जाती है, ये देख सकते हैं। अच्छी बात क्या है, इस यूट्यूब चैनल पे ना ये मोनोटाइज नहीं है, तो एड फ्री कंटेंट है, एड वगैरह आपको यहाँ देखने के लिए नहीं मिलेंगे और आप यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट। सारे लेक्चर यहाँ पे आप देख सकते हो, कंप्लीट कोर्स आपको यहाँ पर मिल रहा है, फ्री फुल कोर्स इन सभी का। साथ में अगर आप बीबीए के, बीकॉम के, एमकॉम के स्टूडेंट हो तो आप भी यहाँ पर स्टडी कर सकते हैं। और मैं एक बात बताना चाहूँगा CA Raj K Agrawal sir के बारे में, इनका जो तरीका है ना पढ़ाने का, एक होता है कि पढ़ाना, एक होता है कि उसमें बिल्कुल मोहब्बत के साथ पढ़ाना, एक लॉजिक लॉजिकल तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर करके इंटरेस्टिंग वे में प्रैक्टिकल तरीके से पढ़ाना, वो इनका तरीका है। एक तो सिंपल तरीका होता है, ये ना डीपली जाकर कॉन्सेप्ट के साथ बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके से समझाते हैं, जिसको आपको बहुत ईजिली तरीका जो इजीली है वो आपको समझ में आ जाएगा। तो बहुत मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ज़रूर से जाके विजिट करें। इस चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और इनके टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। और आप सबको देखो लोग क्या करते हैं, क्या करते हो आप लोग, नोट्स कलेक्ट करते हो, किसी और यूट्यूब पे चैनल पे जाते हो, है ना, लेकिन वहाँ पर ऐड वगैरह चल जाते हैं। ये जो सर है ना राज के अग्रवाल सर, ये ऑल इंडिया रैंक होल्डर है ऑल लेवल्स पर। अब आप सोच सकते हो सब लेवल पर रैंक लाना कितनी बड़ी बात होती है।
और इनके कॉन्सेप्ट काफ़ी अच्छे हैं और सारे लेक्चर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, ठीक है। तो जाके विजिट कर लेना, playlist वाले ऑप्शन में भी आप सारी playlist आपको मिल जाएंगी और लेटेस्ट वीडियोस वगैरह देख लीजिएगा। तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा, मस्ट विजिट। सबसे पहले देखो, किसी भी एग्जाम में जनरली आप करते क्या हो, आप मार्केट में जाते हो, मार्केट में जाके क्वेश्चन बैंक लेके आ जाते हो। वो बच्चे जो ज़्यादा मतलब ट्यूशन व्यूशन के चक्कर में नहीं पढ़ते, एग्जाम से दो तीन महीने पहले, एक महीने पहले मार्केट से क्वेश्चन बैंक, फ्रेशर्स ये ले आएंगे, रिफ्रेशर, और उससे पढ़ना रट्टाफिकेशन स्टार्ट कर देंगे। अगर मैं आपको प्रैक्टिकली बताऊं तो किसी भी क्वेश्चन बैंक में फोर्टी परसेंट डाटा होता है, ठीक है। बुक इतनी मोटी होती है, क्वेश्चन बैंक इतना सा, फोर्टी परसेंट डाटा में से तुम लर्न कितना कर पाओगे, थर्टी, और वहाँ लिख कितना पाओगे, ट्वेंटी। तो फ़ायदा तो कुछ नहीं है ना। तो प्लीज़ ये सिस्टम तो बंद कर दो, ठीक है। एक महीना तो है ना अपने पास, पंद्रह दिन तो है ना, बीस दिन तो है ना, काफ़ी है अगर चाहो। मैं खुद जब स्टूडेंट था बीकॉम का तो मैं जॉब करता था फुल टाइम। ऐसे में जिस दिन एग्ज़ाम होता था उस दिन की छुट्टी मिल पाती थी, या फिर कभी-कभी एक दिन पहले की भी ले लेता था जब पेपर हार्ड होता था। तो एक से दो दिन की प्रिपरेशंस में कैसे एग्ज़ाम क्रैक की है वो मैं ही जानता हूँ। उसके लिए जो स्ट्रेटजी मैंने अप्लाई की है वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले मैंने दो हिस्सों में बांट दिया है। देखो, सबसे पहली चीज़ आती है आपकी सिंपली, अगर मैं कहूँगा थ्योरी और न्यूमेरिकल। सबसे पहले मैं अगर थ्योरी को लेके चलूँ तो एक चीज़ ध्यान से समझो। देखो, सबसे पहली चीज़ है, मान लीजिए कि आपके कोर्स में टेन चैप्टर्स हैं, किसी भी सब्जेक्ट में थ्योरी का कोई पेपर है, न्यूमेरिकल का कोई पेपर है, टेन चैप्टर्स है, तो आप उन टेन चैप्टर्स में से आधे कर लो, दस पंद्रह है तो आठ कर लो, मतलब जितने भी चैप्टर्स आपके हैं, क्योंकि सारा हम नहीं पढ़ सकते, एक महीना दस दिन पंद्रह दिन है, ऐसे में क्या करें। तो उसका सिंपल तरीका है, आप दस चैप्टर हैं तो आप इसकी जगह फाइव चैप्टर्स कर दो, ठीक है। और उस फाइव चैप्टर्स को आपको क्या क्या करना है इसमें से, उसको समझो ध्यान से। सबसे पहली चीज़ कॉन्सेप्ट। देखो, हर चैप्टर के जो चैप्टर का नेम है, टाइटल है, उसका मीनिंग आपको पता होना चाहिए। <clears throat> मान लीजिए कोई वर्ड है मैनेजमेंट, चैप्टर का नेम है what is management, kinds of management, importance of management. अगर आपको मैनेजमेंट शब्द के बारे में पता है तो आप उसके बारे में बनाकर भी लिख सकते हो। इसीलिए कम से कम एग्जाम में जितने भी टाइम कम बचा है, थ्योरी के एग्जाम में सिंपल सा फंडा है कॉमर्स वाले बच्चों के लिए कि जितने चैप्टर्स आपके हैं उनका कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। चैप्टर का जो नेम है, जो मेन टाइटल है, उसका मीनिंग आपको अच्छे से पता हो। फिर उसके बाद कोई इंपॉर्टेंस पूछ ले, मेरिट डिमेरिट्स पूछ ले, महत्व, विशेषताएं, कुछ भी आप उसे लिख दोगे, समझोगे नहीं समझोगे। उसके बाद बात आती है शॉर्ट क्वेश्चंस की। आप उसके बाद शॉर्ट क्वेश्चंस अटैम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन को लर्न करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, आप इजीली कर सकते हो। आप टारगेट बनाकर डे बाय डे अपने चाहो दस बीस तीस क्वेश्चन रोज़ याद कर सकते हो और उसमें रट्टाफिकेशन नहीं होता। जब चैप्टर का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो शॉर्ट क्वेश्चन भी अच्छे से आ जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट चीज़ जो होती है आपकी कि आपको ना एक क्वेश्चन बैंक नहीं, कम से कम किसी दो कंपनी के क्वेश्चन बैंक आपको यहाँ पर लेने होंगे।
जो मैं करता था मैं वो चीज़ आपको बता रहा हूँ। बहुत सारे हमारे बच्चे ऐसे बीकॉम के साथ सीए की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं, फिनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है, पढ़ाई में मन नहीं है, फिर भी बीकॉम है, पास होना है, उन सब के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। लास्ट ईयर भी मैंने बनाई थी, अगर आपने वो वाली वीडियो देखी है तो इसमें आपको और ज़्यादा अच्छा सीखने को मिलेगा। देखो, आपने टू क्वेश्चन बैंक आपने परचेज कर लिए, आप इन्हें क्वेश्चन बैंक बोलते हो या रिफ्रेशर बोलते हो, ठीक है, कुछ भी। तो दो क्वेश्चन बैंक में जो कॉमन क्वेश्चंस हैं, जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल तौर पे विद्या का ले लिया आपने, एक आपने चित्रा का ले लिया, हमारे मेरठ जो यूनिवर्सिटी है सी सी एस, यहाँ यही नाम चलते हैं, ठीक है। कोई भी दो कंपनी के आपने क्वेश्चन बैंक लिए, आप उन्हें कंपेयर करो, एक दिन लगेगा इस काम में, दो चार घंटे, कंपेयर करो किस चैप्टर के कौन से क्वेश्चंस कॉमन है जो इस क्वेश्चन बैंक में भी है और इसमें भी है। आप उन कॉमन क्वेश्चंस को नोट कर लो और सबसे पहले उन्हें लर्न करो। ये फंडा है। अब वो क्वेश्चंस आने की सबसे ज़्यादा संभावनाएं रहती है, प्रिडिक्शन रहता है। क्यों दोस्तों? क्योंकि वो इंपॉर्टेंट पार्ट है। जैसे किसी भी चैप्टर का इंट्रोडक्शन आता ही आता है अगर वो चैप्टर हो, क्योंकि अगर रैंडम पेपर बन रहा है उसकी मेरिट डिमेरिट्स में से एक चीज़ आ जाती है, इंपॉर्टेंस, कैरेक्टरिस्टिक्स आ जाता है, ठीक है ना, काइंड्स आ जाते हैं, कुछ चीज़ें शॉर्ट में आ जाएंगी, कुछ लॉन्ग में आ जाएंगी। तो जो दोनों क्वेश्चन बैंक में कॉमन क्वेश्चन है वो करिए, शॉर्ट्स करिए, चैप्टर का कॉन्सेप्ट कम से कम पढ़ लो आप कि चैप्टर का नेम क्या है, उसका मीनिंग क्या है, इतना समझ में आ गया तो बना के तो लिख दोगे। और याद रखना, यूनिवर्सिटी में कोई भी एग्जामिनर हो, कोई भी पढ़कर पूरा ए टू जेड रीड करके साइन मतलब मार्क्स नहीं देते। ये बात तो नहीं पता है कि आप एक ग्रेजुएशन के स्टूडेंट हो, कोई एट्थ नाइन्थ टेंथ के स्टूडेंट नहीं हो, तो रट्टाफिकेशन तो आपने किया नहीं होगा, बना के लिखोगे, इसलिए वो कॉन्सेप्ट समझते हैं कि इसने अगर सही लिखा है तो वो आपको मार्क्स दे देते हैं। अब बात आती है न्यूमेरिकल की। तो न्यूमेरिकल के लिए सीधा सा फंडा बताता हूँ। हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम किसी कोचिंग सेंटर में जाएं न्यूमेरिकल या फिर यूट्यूब पे रोजाना वीडियोस देखें चैप्टर वाइज। उसका एक सिंपल तरीका बताता हूँ जो अक्सर हम किया करते थे। देखो, अब जब हमें टाइम नहीं होता था या मैं कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो कम पढ़ नहीं पाते, उनके लिए बताता हूँ। जो आपके क्वेश्चन बैंक्स है, ठीक है, उन क्वेश्चन बैंक में, ठीक है, कुछ एग्जाम्पल्स दिए हुए होंगे। ये कॉमन एग्जाम्पल्स होंगे जो दोनों क्वेश्चन बैंक्स में आपको मिलेंगे न्यूमेरिकल के। ये एग्जाम्पल्स कर लो सारे जितने भी हैं, एक चैप्टर के दो तीन होंगे, ज़्यादा नहीं होंगे, जितने कर सकते हो। और वह मैं तो आपको हाफ कोर्स बता रहा हूँ, अगर टेन चैप्टर्स हैं उन्हें आधा कर दो, ठीक है, क्योंकि जो पेपर बनता है वो ऑलमोस्ट एवरेज सभी चैप्टर में से बनता है। ऐसा नहीं है कि आपने जो पांच चैप्टर छोड़े दस में से उन्हीं में से सारा पेपर आ जाएगा, नहीं, आधा पेपर जो आपने किया उसमें से आएगा, तो चांसेस रहते हैं। बाकी अगर आपके पास टाइम बचे तो जो आधा आपने छोड़ दिए पांच चैप्टर्स, उनके टाइटल का मीनिंग तो पढ़ ही लो कम से कम, ताकि उनके बारे में कुछ आ जाए तो बना के तो लिख दोगे। छोड़ के कुछ नहीं आना, बना के सब आना है, ये कॉन्सेप्ट है। एग्जाम्पल्स आप पढ़िए, एग्जाम्पल्स में बहुत सारे न्यूमेरिकल क्लियर हो जाएंगे। प्लस यहाँ पे आपको न्यूमेरिकल का बेसिक्स आपको पता लग जाएगा।
बेसिक्स में जैसे फॉर्मूले होते हैं, कौन सा फॉर्मूला लगेगा, टर्म्स क्या लगेंगी, वो सब आपको पता लग जाता है, जिससे शॉर्ट क्वेश्चंस में आने में सुविधा होती है। और न्यूमेरिकल की अकाउंट्स में एक अच्छी बात है, अगर आपने न्यूमेरिकल आधा भी छोड़ दिया तो उसके भी कुछ ना कुछ मार्क्स मिलते हैं, जबकि मैथ में नहीं मिलते। तो यह है सिंपल सी स्ट्रैटेजी, ठीक है। बाकी लास्ट टिप्स ये है कि भाई एग्ज़ाम में कुछ भी छोड़ के मत आए, कंडीशन कुछ भी हो बना के लिख के आए, ठीक है। क्योंकि देखो बहुत बार मैंने ऐसा देखा है कि बना कर लिख के आने से भी बच्चों को मार्क्स मिल रहे हैं। अब ये आपकी डेस्टिनी है कि जो आपके एग्जामिनर हैं उनके दिमाग में क्या चल रहा है उस समय, क्या कंडीशंस हैं, वो कॉपी चेक करते हुए किस तरह के आंसर पर वो मार्क्स दे रहे हैं, ये डिपेंड करता है उस समय की कंडीशंस पर। तो अपना बेस्ट दें, इस तरह से स्टडी करें, आफ्टर दैट आप देखें कि आपके अच्छे मार्क्स डेफिनेटली आएंगे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, और जो मैंने आपको वीडियो के बीच में बताया अभी, जी हाँ, study at home YouTube channel को फॉलो कर लेना, लिंक उसका मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। Thank you so much.